Hey everyone, welcome back. So आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हम एक विजुअल के अंदर बोथ टाइटल एंड Subtitle को एक साथ यूज कर सकते हैं, और वो भी different colour different font style के साथ। ओके, तो जैसे कि आप जानते हैं, हम आगे से जब भी कोई powerbi में एक विजुअल बनाते थे उस टाइम पे हम एक विजुअल के अंदर एक ही टाइटल को शो करवा सकते थे, right? But now from March 2023 update हम एक विजुअल के अंदर बोथ टाइटल एंड Subtitle को एक साथ यूज कर सकते हैं। So let's see how we can do this. Okay, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमको अपना powerbi desktop को ओपन कर लेना है। ओके, then यहाँ पे गेट डेटा ऑप्शंस पे क्लिक करके आपका जो डेटा सोर्स है उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। Then यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम लोग का टेबल का नेम है ऑर्डर्स वन। ओके, और यहाँ पे एक कॉलम है order date and ship date, right. लेकिन ये डेट फॉर्मेट पे नहीं है, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये जो डेटा सेट है इसको थोड़ा हमको ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, right. That's why we have to click on this transform data. Then हमको ये हम, हम लोग का जो पावर क्वेरी एडिटर है वहाँ पे आपको लेके जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम लोग के पास जो दो कॉलम्स था, order date and ship date, right. तो इन दोनों का जो डेटा टाइप है इसको हमको चेंज करना पड़ेगा डेट फॉर्मेट पे, राइट। तो यहाँ पे रिप्लेस करंट, सेम वही यहाँ पे शिफ्ट डेट पे भी क्लिक करके इसका जो डेटा टाइप है उसको चेंज करना है डेट फॉर्मेट पे, ठीक है। Then यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, क्लोज एंड अप्लाई पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम लोग का orders one table successfully import हो चुका है, करेक्ट। और वो जो डेटा है वो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आ चुका है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये हम लोग का टेबल का नेम है ऑर्डर्स वन, राइट। तो अगर आप डेटा को देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डेटा व्यू पे क्लिक करके ऑर्डर्स वन टेबल पे जो भी डेटा है उसको आप यहाँ से देख सकते हैं, ऑलराइट। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम लोग के पास एक कॉलम है order date, ship date, okay, then category, alright, then sub category, then product name and यहाँ पे सेल्स, ओके। सो यहाँ पे इस तरह से बहुत सारे कॉलम्स हैं, राइट। तो चलिए ये डेटा को यूज करके हम हमारा एक विजुअलाइजेशन यहाँ पे बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो हम ऑलरेडी रिपोर्ट व्यू पे आ चुके हैं, राइट। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, हम एक स्लाइसर सबसे पहले क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे आपको क्लिक करना है, देन स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे आपको स्लाइसर का ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके उसको यहाँ पे ऐड कर लेना है। और ये स्लाइसर पे हम क्या डालेंगे, इसमें प्रोडक्ट नेम को डालेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस मिल रहा है ऐड डेटा और बिल्ड योर विजुअल, राइट। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, देन यहाँ पे ऐड डेटा पे क्लिक करके आपको अपना जो प्रोडक्ट नेम है उसको यहाँ पे ऐड कर देना है, ठीक है।
तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम लोग का सारे प्रोडक्ट नेम ये स्लाइसर पे आ चुका है। ओके, देन उसके बाद अगर आप थोड़ा कुछ फॉर्मेटिंग इसमें करना चाहते हैं तो ये फॉर्मेट ऑप्शंस पे क्लिक करके मोर ऑप्शंस पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। देन यहाँ पे आपको फॉर्मेट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। देन यहाँ पे आपको साइज एंड स्टाइल पे जाना है और यहाँ पे स्क्रॉल डाउन पे सो शैडो को ऑन कर लेना है एंड बॉर्डर को भी ऑन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम लोग का स्लाइसर रेडी हो चुका है। ओके, देन नेक्स्ट स्टेप क्या है, यहाँ पे फिर से आपको ड्रॉप डाउन पे जाना है और यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है एक लाइन चार्ट। तो ये है हमारा लाइन चार्ट, ऑलराइट। देन यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक डेटा ऐड करने के लिए ऑप्शंस मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। देन एक्स एक्सिस पे आपको क्या शो करवाना है, एक्स एक्सिस पे हमको मंथ शो करवाना है सपोज, राइट। सो यहाँ पे ऐड डेटा पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे ऑर्डर डेट नाम का एक डेटा मिल जाएगा आपको, राइट। देन उसके बाद ये हायरार्की जो आप देख रहे हैं इसको आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। देन मुझे मंथ चाहिए तो यहाँ पे मंथ को क्लिक कर लेना है, ओके। तो यहाँ पे देखो एक्स एक्सिस पे सक्सेसफुली ऐड हो चुका है, right. Then same way Y axis पे हमको क्या चाहिए, सेल्स चाहिए। तो यहाँ पे आपको सेल्स को यहाँ पे आप सिलेक्ट करके वाई एक्सिस में आपको इसको डाल लेना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हम लोग का जो विजुअलाइजेशन था जिसका नाम है sum of sales by month वो ऑलरेडी तैयार हो चुका है, ओके। तो अगर इसमें भी कुछ फॉर्मेटिंग वगैरह डालना है तो यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे फॉर्मेट ऑप्शंस पे क्लिक करके फॉर्मेटिंग कर सकते हो, या फिर ये जो स्लाइसर है इसको आपको सिलेक्ट करके इसका जो स्टाइल है उसको कॉपी कर लेना है, देन यहाँ पे पेस्ट कर लेना है, ओके। तो यहाँ पे भी ऑलरेडी बॉर्डर एंड उसका शेडो आ चुका है, ओके। देन अगर आपको यहाँ पे आपका जो ये मार्कर है, राइट, ये पॉइंट को अगर हाईलाइट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है, देन फॉर्मेट ऑप्शंस पे जाना है एंड यहाँ पे डेटा लेवल या फिर मार्कर्स को ऑन कर लेना है, ओके। यहाँ पे अगर चाहेंगे आप तो डेटा लेवल को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो फाइनली ये हम लोग का both slicer and chart already ready हो चुका है, राइट। तो चलिए अभी हम हम लोग का जो मेन मुद्दा है उस पे आते हैं और देखते हैं कि किस तरह से एक पर्टिकुलर विजुअल के अंदर बोथ टाइटल एंड सबटाइटल को एक साथ दिखा सकते हैं, ओके। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये जो विजुअल है इस पे क्लिक करना है, देन ये फॉर्मेट सेक्शंस पे आपको क्लिक कर लेना है, ओके। देन यहाँ पे मोर ऑप्शंस पे फिर से क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे आप मोर ऑप्शंस पे क्लिक करोगे आपके सामने ये फॉर्मेट नाम का टैब देखने के लिए मिल जाएगा, ओके। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे आप देख जैसे कि देख पा रहे हैं हम लोग के पास एक टाइटल नाम का टैब आ चुका है, राइट। तो ये टाइटल जो है ये बाय डिफॉल्ट ऑन रहता है, इसलिए यहाँ पे हम सम ऑफ सेल्स को देख पा रहे हैं, राइट।
तो अभी हम इसके नीचे हम Subtitle को दिखाना चाहते हैं, तो वो कैसे दिखाएंगे, उसके लिए सिंपल ये जो टाइटल नाम का हायरार्की है इसको आपको क्लिक कर लेना है। ओके, तो जैसे ही आप ये टाइटल नाम का हायरार्की को क्लिक करेंगे, यहाँ पे उसके नीचे एक Subtitle नाम का एक ऑप्शन देखने के लिए आपको मिलेगा। ओके, और ये बाय डिफॉल्ट ऑफ है, राइट। तो जैसे ही इसको आप ऑन करेंगे, ये सम ऑफ सेल्स के नीचे और एक Subtitle आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको ऑन करके देखते हैं। यहाँ पे जैसे भी ऑन हो चुका है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बाय मंथ नाम का Subtitle यहाँ पे ऐड हो चुका है, राइट। तो अगर आप चाहते हैं कि ये जो टाइटल है और ये जो Subtitle है इसका जो टेक्स्ट है उसको चेंज करने के लिए चाहेंगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल ये टाइटल नाम का हायरार्की को क्लिक करके यहाँ पे आप आपके हिसाब से आप जो चाहिए लिख सकते हैं, राइट। सेम वे पे अगर Subtitle पे भी ये जो बाय मंथ नाम का टेक्स्ट है उसको अगर चेंज करने के लिए चाहेंगे तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख के इसका जो टेक्स्ट है उसको चेंज कर सकते हैं। ओके, तो इस तरह से हम क्या कर पाएंगे, हम हमारे एक पर्टिकुलर विजुअल पे बोथ Title एंड Subtitle को एक साथ दिखा सकते हैं। ओके, बट मेरा रिक्वायरमेंट ये है कि जैसे यहाँ पे मैं कोई भी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट नेम को सिलेक्ट करता हूँ, वो प्रोडक्ट का नेम और उसका जो कैटेगरी है वो कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करता है और कौन से सब कैटेगरी से बिलोंग करता है उसको मैं राइट हैंड साइड पे दिखाना चाहता हूँ, और वो भी थ्री डिफरेंट लाइन पे। ओके, पहला लाइन प्रोडक्ट नेम कंटेन करेगा, सेकंड लाइन पे हम देख पाएंगे वो कौन से कैटेगरी से बिलोंग करता है, और थर्ड लाइन पे वो कौन से सब कैटेगरी से बिलोंग करता है वो मैं यहाँ पे Subtitle पे दिखाना चाहता हूँ। ओके, तो उसके लिए सबसे पहले हमको एक मेजर क्रिएट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो Subtitle यहाँ पे देख पा रहे हैं, राइट, ये Subtitle को हम फिक्स नहीं करना चाहते हैं, हम इसको डायनामिक करना चाहते हैं। डायनामिक इन द सेंस हम यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट नेम को सिलेक्ट करेंगे वो प्रोडक्ट का नेम यहाँ पे ऊपर में डायनामिकली चेंज होते दिखना चाहिए, राइट, और उसका category and sub category, correct. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक मेजर क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो मेजर क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, डेटा सेट पे जाएंगे। डेटा सेट पे जाने के बाद हमको यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू मेजर पे क्लिक करना है। ओके, then यहाँ पे इसका नाम देते हैं Subtitle, ठीक है, equal to shift enter. Then यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, सो वेर, यहाँ पे सबसे पहले हम product name, okay, product name equal to selected value, okay, then यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट नेम, ठीक है, then bracket close, then shift enter, ठीक है। फिर से और एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, that is category, then equal to then selected value, then यहाँ पे कैटेगरी कॉलम को यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, bracket close, then shift enter, then और एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे where sub category, equal to selected value, then subcategory column यहाँ पे then bracket close, right, then shift enter, then var subtitle name equal to shift enter tab, okay. Then यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, ये तीनों को हमको क्या करना पड़ेगा, कंकाटिनेट करना पड़ेगा, राइट। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल प्रोडक्ट, ये जो हम लोग वेरिएबल क्रिएट किए हैं, राइट, ये प्रोडक्ट नेम, तो सबसे पहले हम प्रोडक्ट नेम को ले लेंगे, देन देन कंकाटिनेट करेंगे इसको किसके साथ, कैटेगरी के साथ, राइट। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कैटेगरी, ठीक है, देन फिर से कंकाटिनेट करेंगे इसको सब कैटेगरी के साथ, राइट। तो यहाँ पे सब कैटेगरी, ठीक है, then shift enter, alright. Then यहाँ पे क्या करेंगे, रिटर्न करवाएंगे, किसको रिटर्न करवाएंगे हम, ये जो Subtitle नेम है उसको यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे, राइट। तो subtitle name, okay, then click enter. तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम लोग के पास एक Subtitle नाम का मेजर क्रिएट हो चुका है, ओके। तो इसका मतलब ये है कि हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे जिसका नाम है प्रोडक्ट नेम, ओके। और उसके अंदर हम क्या डालेंगे, सिलेक्टेड वैल्यू, जो भी यहाँ पे वैल्यू सिलेक्ट करेंगे ये स्लाइसर से, उसी को हम प्रोडक्ट नेम पे इंसर्ट करवाएंगे, ओके। ठीक उसी तरह यहाँ पे और एक वेरिएबल हमने क्रिएट किया है कैटेगरी नाम का, जिसके अंदर हम जो भी ये सिलेक्टेड वैल्यू होगा वो जिस कैटेगरी से बिलोंग करता है उसको हम ये कैटेगरी के अंदर पास करेंगे, ठीक है। ठीक उसी तरह यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट नेम सिलेक्टेड होगा वो प्रोडक्ट कौन से सब कैटेगरी से बिलोंग करता है उसको हम ये सब कैटेगरी के अंदर ट्रांसफॉर्म करेंगे, ठीक है। और एक नया वेरिएबल क्रिएट करेंगे जिसका नाम है Subtitle नेम, राइट। और Subtitle नेम के अंदर हम प्रोडक्ट नेम, कैटेगरी और सब कैटेगरी ये तीनों को हम क्या करेंगे, कॉन्कैटिनेट करेंगे, ओके, और रिटर्न करेंगे ये Subtitle नेम को, ठीक है। देन इसको करते हैं close, okay. Then next step क्या है, हमने जो अभी जो मेजर क्रिएट किया Subtitle नाम का, राइट, इसको अभी क्या करना है, इसको ये जो हम लोग का Subtitle है, राइट, इसके जगह पे पुट करना है, ओके। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये जो विजुअल है इसमें क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। देन यहाँ पे फॉर्मेट ऑप्शंस पे जाना होगा हमको, एंड देन मोर ऑप्शंस पे क्लिक करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे फॉर्मेट सेक्शंस पे आ जाओगे, ऑलराइट। देन यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो टाइटल, राइट, तो हम लोग को टाइटल पे अभी कोई भी छेड़खानी नहीं करना है, इसको जैसा है वैसे रखेंगे। हमको अभी Subtitle के जगह पे हमको क्या दिखाना है, प्रोडक्ट का नेम, जो भी प्रोडक्ट ये स्लाइसर से सिलेक्ट करेंगे वो, और वो जो प्रोडक्ट सिलेक्ट किए हैं वो प्रोडक्ट कौन से कैटेगरी से और कौन से सब कैटेगरी से बिलोंग करता है उसको हमको यहाँ पे दिखाना है सब कैटेगरी की जगह पे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, टाइटल को एक्सपांड करेंगे और इसके अंदर जो Subtitle नाम का ऑप्शन है यहाँ पे एक एफ एक्स नाम के ऑप्शन है, यानी कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग नाम का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आपको सिंपल क्या करना है, ये एफ एक्स पे क्लिक करना है।
Then format style को फील्ड वैल्यू में रखना है okay and what field should you based on यहाँ पे आपको क्या करना है, ये ऑर्डर जस्ट में जो हम कैलकुलेटेड कॉलम यानी कि जो मेजर्स क्रिएट किए हैं Subtitle नाम का, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। Then click okay तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम लोग का जो Subtitle था वो हट चुका है राइट क्योंकि ये जो स्लाइसर है, ये स्लाइसर से कोई भी वैल्यू को हमने सिलेक्ट नहीं किया है राइट तो जैसे ही यहाँ पे हम कोई भी वैल्यू को अगर सिलेक्ट करते हैं for example 12 collar short pencil right तो ये एक प्रोडक्ट का नेम है राइट तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे मुझे Subtitle दिखने लगेगा। यहाँ पे देखो 12 कॉलर शॉर्ट पेंसिल ये दिख रहा है हम लोग का प्रोडक्ट का नेम then यहाँ पे क्या दिख रहा है ऑफ़िस सप्लाई यानी कि ये हो गया हम लोग का कैटेगरी ये प्रोडक्ट जिस कैटेगरी से बिलोंग करता है उसका नेम है ये। और ये हो गया आर्ट यानी कि ये आर्ट जो है ये सब कैटेगरी है ओके तो हम लोग का जैसे रिक्वायरमेंट था वैसे अभी यहाँ पे हम लोग सब कैटेगरी में दिखा चुके हैं करेक्ट लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे हम लोग के पास स्पेस नहीं है राइट और ये एक लाइन पे दिख रहा है। लेकिन हम लोग का रिक्वायरमेंट क्या है? इसको थ्री डिफरेंट लाइन पे दिखाना है राइट एक में product name then category name then sub category name right तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हमको डेटा लेवल पे जाना होगा ओके और जो हमने मेजर क्रिएट किया था, उस मेजर को यहाँ पे क्लिक करके एक बार ओपन कर लेना है ओके और यहाँ पे आपको एक नया वेरिएबल क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है? तो यहाँ पे शिफ्ट एंटर करके यहाँ पे और एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ var new line alright then equal to unicare ten okay तो ये जो वेरिएबल है न्यू लाइन नाम का, इसको मैंने क्यों क्रिएट किया? क्योंकि हम लोग को ये तीनों चीज़ें, यानी कि product name category name and sub category name क्या चाहिए? हमको अलग अलग चाहिए और उसके बीच में स्पेस चाहिए राइट तो इसीलिए मैंने न्यू लाइन नाम का एक और एक वेरिएबल क्रिएट कर लिया ओके then हमको क्या करना है? ये जो न्यू लाइन नाम का जो वेरिएबल है, उसको यहाँ पे कंकटिनेट करना है। ये तीनों product name category and sub category के बीच में ओके तो यहाँ पे मैं स्पेस देता हूँ then यहाँ पे न्यू लाइन नाम का जो वेरिएबल क्रिएट किया उसको यहाँ पे डालता हूँ then space and concatenate okay with category alright same way यहाँ पे फिर से हमको और एक बार वही सेम चीज करना पड़ेगा, यहाँ पे न्यू लाइन ओके then यहाँ पे उसको कंकटिनेट करना पड़ेगा हमको किसके साथ? सब कैटेगरी के साथ ऑलराइट then यहाँ पे ये जो Subtitle नेम है उसको यहाँ पे रिटर्न कर लेना है alright then click enter then इसको हम क्लोज कर लेते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो हम लोग का जो टाइटल था वो थ्री डिफरेंट लाइन पे आ चुका है राइट और पहला जो लाइन है उसमें लिखा हुआ है ट्वेल्व कॉलर्स ऑफ पेंसिल्स यानी कि ये हो गया हम लोग का जो प्रोडक्ट हमने जो सिलेक्ट किया उसका नेम ठीक है? Then ये जो प्रोडक्ट है ये कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करता है वो है ऑफिस सप्लाई एंड उसका सब कैटेगरी क्या है आर्ट है राइट तो आगे से क्या होता था, ये जो प्रोडक्ट नेम है, कैटेगरी है एंड सब कैटेगरी है, वो एक लाइन पे दिखता था, वो भी विदाउट स्पेस, राइट। तो इसीलिए हम लोग ने क्या किया, एक नया वेरिएबल क्रिएट कर लिया जिसका नाम है न्यू लाइन, राइट, और उसमें हम यूनिक कैरेट टेन को पास कर दिया, ठीक है। और ये जो न्यू लाइन है उसको ये तीनों प्रोडक्ट के बीच में मैंने लिख दिया, ओके। तो इसीलिए हम लोग का जो Subtitle था वो अभी तीन डिफरेंट लाइन पे दिख रहा है, ओके। पहला है प्रोडक्ट नेम, then ये प्रोडक्ट जिस कैटेगरी से बिलोंग करता है वो है ऑफिस सप्लाई, ओके, और इसका जो सब कैटेगरी है वो है आर्ट, ठीक है। तो ये अभी ये तीनों अलग अलग लाइन पे दिख रहा है, राइट। सो now suppose मैं चाहता हूँ कि ये जो Subtitle है ये लेफ्ट हैंड साइड पे ना दिख के राइट हैंड साइड पे दिखे, ओके, और इसका जो कलर है वो भी चेंज हो जाए और फॉन्ट फॉर्मेट भी चेंज करना चाहता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको फिर से ये विजुअल पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। Then ये यहाँ पे जो फॉर्मेट नाम का ऑप्शन है यहाँ पे जाना पड़ेगा, ऑलराइट। Then हमको ये जो Subtitle है इसका कलर चेंज करना है, राइट। तो टाइटल के अंदर जो Subtitle नाम का ऑप्शन है उसको एक्सपांड कर लेना है, ठीक है। Then आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आप यहाँ पे बोल्ड कर सकते हो, ओके। तो ये देखो, ये हम लोग का जो Subtitle था वो बोल्ड हो चुका है। इसका कलर चेंज करना चाहोगे तो यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। इटालिक रखना है तो इसको इटालिक भी कर सकते हो, ठीक है। और ये लेफ्ट हैंड साइड पे है और मुझे इसको राइट हैंड साइड पे चाहिए, राइट। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे अलाइनमेंट नाम का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप इसको राइट हैंड साइड पे ले सकते हो, ऑलराइट। लेकिन तभी भी एक प्रॉब्लम है हम लोग के पास। यहाँ पे देखो जो सम अप सेल है ये ऊपर पे दिख रहा है और ये हम लोग का जो Subtitle है वो नीचे दिख रहा है, राइट। ये एक प्रॉपर लाइन पे नहीं आ रहा है, राइट। उसके बाद यहाँ पे जो Subtitle है, उसके बाद ये जो Subtitle है वो थोड़ा नीचे है, राइट। तो इसका हम क्या कर सकते हैं, उसका जो स्पेसिंग है उसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेसिंग नाम का ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे कस्टमाइज स्पेसिंग को फिर से ऑन कर लेना है और ऑन करने के बाद इसका जो स्पेसिंग बिलो टाइटल है इसको आपको क्या कर लेना है, जीरो कर लेना है, ठीक है। तो ये थोड़ा ऊपर चला जाएगा, ऑलराइट। Then आपको क्या करना है, आपको गूगल क्रोम पे जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है empty character dot com, okay. Then यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे एक कॉपी टू क्लिपबोर्ड नाम का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको क्लिक करके कॉपी कर लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फिर से powerbi डेस्कटॉप लेवल पे जाना है और यहाँ पे डेटा लेवल पे क्लिक करना है, ठीक है। Then वो जो मेजर हमने क्रिएट किया था उसको फिर से ओपन करना है, ओके। ओपन करने के बाद ये जो Subtitle नेम नाम का जो वेरिएबल क्रिएट किए थे इसके आगे और पीछे हमने जो कॉपी किया था कॉपी टू क्लिपबोर्ड नाम का ऑप्शन पे क्लिक करके उसको क्या करना है, आपको यहाँ पे इसका आगे और पीछे पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, डबल कोटेशन लेना पड़ेगा, then यहाँ पे कंट्रोल भी, ठीक है। Then इसको क्या करना है, हमको कॉन्कैटिनेट करना है product name, category and sub category के साथ, ठीक है। सेम वे यहाँ पे लास्ट पे भी आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एंड दे के डबल कोटेशन के बीच पे वो यूनिकोड को यहाँ पे पेस्ट कर लेना है, ठीक है। Then enter.
ठीक है, देन इसको फिर से क्लोज कर लेना है। लेकिन अभी भी आप जैसे कि देख पा रहे हैं हम लोग का जो सम ऑफ सेल्स है वो ऊपर पे है और ये जो Subtitle है वो नीचे है, राइट। अभी हम क्या करेंगे, हम फिर से ये विजुअलाइजेशंस पे क्लिक करेंगे, देन फॉर्मेट सेक्शन पे जाएंगे। ओके, फॉर्मेट सेक्शन पे जाने के बाद यहाँ पे जो टाइटल था, ये टाइटल में क्या लिखे थे हम, टोटल सेल्स, राइट। तो टोटल सेल्स के जगह पे हमने जो मेजर क्रिएट किया था उसी मेजर को हम यहाँ पे एफ एक्स पे यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। तो हमने जो मेजर क्रिएट किया था उसका नाम क्या था, Subtitle, राइट। तो Subtitle पे क्लिक करके यहाँ पे ओके में सिलेक्ट कर लेंगे। देन इसका जो कलर है उसको हम क्या कर लेंगे, ब्लू, राइट। एंड ये Subtitle में जो हम लोग आगे से फंक्शंस डाले थे उसको हम क्लियर कर लेंगे और इसके जगह पे हम क्या करेंगे, टोटल सेल्स लिख देंगे, ठीक है, टोटल सेल्स, और इसका जो फॉन्ट कलर है उसको ब्लैक कर देंगे। ओके, तो टोटल सेल्स इधर दिख रहा है और Subtitle इधर दिख रहा है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, इसका जो पोजीशन है इसको लेफ्ट साइड पे ले आएंगे और इसका जो पोजीशन है इसको राइट साइड पे ले आएंगे। ओके, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से टाइटल पे जाना होगा हमको। देन यहाँ पे इसका अलाइनमेंट को राइट साइड पे ले आना है। देन हम लोग का जो Subtitle था, Subtitle का जो अलाइनमेंट है उसको हमको लेफ्ट साइड पे ले आना है। ओके, तो अभी आप देख पा रहे हैं जो टोटल सेल्स है एंड 12 कलर शॉर्ट पेंसिल्स है, ये दोनों एक लाइन पे हैं, राइट। तो यहाँ पे जैसे ही आप दूसरा कोई भी प्रोडक्ट नेम पे सिलेक्ट करोगे वो प्रोडक्ट नेम आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो 24 आवर्स वाला प्रोडक्ट नेम है और इसका जो कैटेगरी है और सब कैटेगरी है वो यहाँ पे आपको दिख रहा है, करेक्ट। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर विजुअलाइजेशन के अंदर both title and dynamic subtitle को दिखा सकते हैं, राइट। So thanks for watching.